Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का studyiq में। मैं हूं आपका दोस्त एजुकेटर दीपांशु सिंह और मुझे थोड़ा क्षमा करिएगा, आज मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है तो हो सकता है <clears throat> थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो आवाज़ में, but apologies for that. But क्योंकि न्यूज़ और टॉपिक्स इतने सारे इंपॉर्टेंट है, I thought कि you know it should not miss out. तो balochistan के rebels <clears throat> and Tehreek Taliban of Pakistan ने लॉन्च कर दिए हैं अटैक्स ऑन pakistan army, जिसकी वजह से काफ़ी सारे सोल्जर्स वहां पे शहीद हो गए हैं और काफ़ी टेंस सिचुएशन हो गई है पाकिस्तान में। इनफैक्ट ऐसी भी खबरें आ रही हैं कि शायद जो इनके पीएम हैं वो वॉर डिक्लेयर कर सकते हैं अगेंस्ट तहरीक तालिबान। बट क्या पाकिस्तान अभी ऐसा सिचुएशन में वॉर अफोर्ड कर सकता है कंसिडरिंग कि उनकी जो इकोनॉमी के हालात हैं? तो जो Balochistan Liberation Army है, जैसा कि आप जानते हैं, southern most province of Pakistan जो है वो balochistan प्रोविंस है और हमेशा से एक टेंशन, एक गले की हड्डी बना हुआ है पाकिस्तान के लिए। तो पाकिस्तान का जो ऑफिशियल स्टेटमेंट आया है उसमें उन्होंने बोला है कि pakistan army के पांच सिक्योरिटी पर्सनल जो थे, they were killed by a road side bomb in the south western province of Balochistan. और ये अटैक जो है इसको क्लेम किया है Balochistan Liberation Army ने, जिसको एक टेररिस्ट ग्रुप भी डिक्लेयर किया था यूएस ने 2019 में। एंड uh, जो इनकी प्रेस सर्विस है pakistan army को, उन्होंने बोला कि एक कैप्टन और चार सोल्जर शहीद हो गए जो 25 दिसंबर को ब्लास्ट हुआ। और अब न्यूज ये आ रही है कि उसमें तहरीक तालिबान ऑफ पाकिस्तान, वो फैक्शन जो बिल्कुल एंटी है पाकिस्तान एस्टैब्लिशमेंट के, वो जो है उन्होंने भी क्लेम किया है इस अटैक के लिए। तो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे डिटेल में कि क्या हुआ है। तो अगर आप देखेंगे ये balochistan जो सदर्न एरिया ऑफ पाकिस्तान है, सदर्न प्रोविंस है, वहां पे कोलू करके जगह जो है जहां पे ये अटैक हुआ है कैंप में। एंड Balochistan Liberation Army अपने आप में एक आर्म्ड गुरिल्ला फैक्शन है जिन्होंने ये हैवी अटैक्स किए हैं जिसमें पाकिस्तानी सोल्जर्स शहीद हो गए हैं। और इसके मैप को अगर हम डिटेल में देखेंगे और हम समझने की कोशिश करेंगे कि balochistan के लोग जो हैं वो क्यों लिबरेशन मूवमेंट रन कर रहे हैं अगेंस्ट पाकिस्तान और इसकी हिस्ट्री क्या है और क्या रियली में balochistan पार्ट है पाकिस्तान का। तो जैसा कि अभी न्यूज़ आ रही है कि जो बांग्लादेश लिबरेशन आर्मी, जो जो Balochistan Liberation Army है, क्षमा कीजिएगा, वो आ, उसने हैंड्स ज्वाइन कर लिए हैं with the Tehreek Taliban of Pakistan. और इन्होंने अगर आप देखेंगे नौशकी और पंजूर करके जो जगह है, ये वन ऑफ those areas है balochistan के जहां पे सबसे ज्यादा अटैक्स हुए हैं। इनफैक्ट ऑपरेशन गंजल करके इन्होंने लॉन्च किया था, जो बलूच लिबरेशन आर्मी है <clears throat> जिसको बीएलए भी बोला जाता है, इन्होंने मिलके मोर देन हंड्रेड सोल्जर्स, ऐसा उन्होंने क्लेम किया कि they have killed hundred soldiers of Pakistan in some of the deadliest attacks जो कुछ सालों से वो लोग कर रहे हैं। तो क्या है इसका रीजन और क्या बांग्ला जो जो ये Balochistan Liberation Army <clears throat> की डिमांड्स है या फिर जो balochistan जो लिबरेशन मूवमेंट है वो एक्चुअली में क्या है। और उसके पहले मैं आपको बताना जाना चाहता हूं कि year and sale study IQ पे चालू हो गई है। आपको सारे कोर्सेज में डिस्काउंट मिल रहे हैं, स्पेशली जो Foundation बैच है, मतलब इस प्राइस पॉइंट में live foundation classes, one to one mentoring, daily answer writing, daily current affairs program, ये सारी चीज़ें इस प्राइस पॉइंट में I am pretty sure कि आपको क्वालिटी लेवल पे कहीं नहीं मिलेगा। तो एक्स्ट्रा पंद्रह सौ रुपये ऑफ एंजॉय करने के लिए सिर्फ और सिर्फ जो है थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक ये ऑफर वैलिड है। आप कोड यूज़ कर सकते हैं डीप लाइव, जहां पे आप मेरे साथ पर्सनल मेंटोरशिप के साथ जुड़ सकते हैं। और साथ साथ एस आई पी प्लस का सेकंड बैच लाइव हो गया है, तो अगर आप फर्स्ट में नहीं एनरोल कर पाए थे आफ्टर ह्यूज डिमांड, इसको भी डिस्काउंट पे कर दिया गया है, तो आप इस सक्सेस एंड prelims प्रोग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आपको प्रिंटेड नोट्स भी मिलेंगे। जी हाँ, प्रिंटेड नोट्स आपको कुरियर किए जाएंगे। <clears throat> तो बात करते हैं Balochistan Liberation Army की। तो जैसा आप देख सकते हैं, ये अगर हम एथनिसिटी डिवाइड करें पाकिस्तान की, तो बलूची जो अगर आप देखें एथनिसिटी के लोग हैं, वो southern area of Pakistan, some areas of southern Afghanistan and in fact Iran में भी अगर आप देखेंगे बलूच एथनिसिटी के लोग रहते हैं, and they are very distinct from Pashtun in Afghanistan and and Pakistan. Punjabi और सिंधी जो कम्युनिटी है उनसे बहुत अलग है। तो जो ये जो बलूच लिबरेशन या Balochistan Liberation Army है, इसने अपने आप को अनाउंस किया था 2005 में, जब इन्होंने पहली बार एक ज़बरदस्त रॉकेट अटैक किया पैरामिलिट्री कैंप में, और उस समय प्रेसिडेंट परवेज मुशर्रफ हुआ करते थे, वहां पे विजिट पे गए थे। तो ये एक नेशनलिस्ट मिलिटेंट ग्रुप है <clears throat> जो काफ़ी समय से सेल्फ डिटर्मिनेशन की बात कर रहा है, उन्हें बेसिकली इंडिपेंडेंस चाहिए, और बलूच लोगों के लिए वो इंडिपेंडेंस की बात करता है, क्योंकि pakistan army काफ़ी ज़्यादा एट्रोसिटीज़ करती है, जो फ्रीडम नहीं है, रिस्ट्रिक्शन लगे हुए हैं, मार पिटाई काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे जो पाकिस्तान की आर्मी को ब्लेम किया जाता है फॉर ह्यूमन राइट्स वायलेशन। तो वैसे तो ये जो आर्म्ड इंसर्जेंसी अगर आप देखेंगे balochistan में, ये दो दशकों से ज़्यादा से है, लेकिन ये जो डिमांड है वो एक्चुअली में 1947 के बाद जो सक्सेशन हुआ उसके बाद से बढ़ गई। <clears throat> तो अंडर द ब्रिटिश रूल अगर आप देखेंगे ये balochistan हुआ करता था, चीफ कमिश्नर प्रोविंस थी, और ये खारन, कालत और माकरन, जो माकरन कोस्ट आप कई बार सुनते होंगे, ग्वादर जो पोर्ट है वो माकरन कोस्ट में आता है। तो कालत, खारन और माकरन जो ये एरियाज हैं, ये जनरली आप देखेंगे बलूच प्रिंसली स्टेट्स हुआ करते थे, और यहाँ के जो रूलर थे खान ऑफ कालत, उन्होंने क्लेम करी sovereignty over the four princely states of Kalat, Lasbela, Kharan and Makran. ये लसबेला जो करके है, ये चार जगह हैं, और इन्होंने इंडिपेंडेंस की डिमांड करी, लेकिन इसको बहुत बुरी तरीके से क्रश कर दिया pakistan army ने 1948 मार्च में। और 1973 और 77 में जुल्फिकार अली भुट्टो द्वारा जो लेड गवर्नमेंट थी, उन्होंने pakistan army को भेजा कि ये पूरा का पूरा मूवमेंट को सप्रेस कर दिया जाए। इनफैक्ट जो ट्राइबल लीडर्स हैं और सरदार है balochistan के, <clears throat> who had been at the forefront of this, were co-opted by the state in the late 1970s, और बाद में they became rebellious again. और फिर 2006 के बाद ये रेबेलियन और ज़्यादा मोमेंटम इंसर्जेंसी जो है मिलने लगा after the Pakistani army killed Bugti Sardar and Nawab Akbar Khan Bugti, जो कि चीफ मिनिस्टर थे एंड गवर्नर थे ऑफ द प्रोविंस। <clears throat> तो रिसेंटली इनके बेटे बुगती जो है उन्होंने भारत सरकार से असाइलम की भी बात की थी कि उन्हें इंडिया में असाइलम चाहिए, जिसको लेके ऑफकोर्स क्योंकि टेंशन बढ़ सकती थी तो इंडिया ने उसको अप्रूव नहीं करा। तो जो pakistan army और पाकिस्तान गवर्नमेंट की जो एट्रोसिटीज हैं, जो जीनोसाइड ये लोग करते रहते हैं, ह्यूमन राइट्स का वायलेशन करते हैं, उसी का एक तरीके का ये इग्नाइटेड फायर है, उसी का रिएक्शन है जो जो Balochistan Liberation Army से दिखता है। और जो pakistan army का ऑपरेशंस रहे हैं against the Baloch nationalist over the last two decades have seen hundreds of disappearance of people, alleged human rights violation. In fact Baloch nationalist have also seen influx of jihadist group भी आ गए। और इसके हिसाब देखें अलकायदा, तालिबान, इन सारे लोगों से कहीं ना कहीं लिंक है। तो इसलिए तहरीक तालिबान ऑफ पाकिस्तान ने हाथ जो, जो है मिला लिए हैं विद बलूच नेशनल्स, because उनकी डिमांड और जो TTP की डिमांड है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है। इनफैक्ट <clears throat> प्राइम मिनिस्टर मोदी ने 2016 में पहली बार अपनी इंडिपेंडेंस डे स्पीच में बलूच लिबरेशन मूवमेंट के बारे में भी मेंशन किया था। तो अब क्या पेशेंस जो है जो प्राइम मिनिस्टर शरीफ है उनका रन आउट होता हुआ दिख रहा है, बिकॉज नुश्की और पंजगुर जो एरिया है यहाँ पे जबरदस्त अटैक के बाद, अभी कोहलू अटैक के बाद ऐसा लग रहा है कि एक बहुत बड़ा डिसीजन pakistan army ले सकती है, एस्टैब्लिशमेंट ले सकती है of launching severe attack and war over these Balochistan Liberation Army. अगर ऐसा होता है तो यहाँ पे बहुत ज्यादा आप कह सकते हो फोर्सेस डाइवर्ट होंगी, but can they afford that during the current economic scenario. फिर इंडिया के साथ अभी आप देखेंगे नए आर्मी जनरल भी आए हैं पाकिस्तान के, तो ये जो ईस्टर्न बॉर्डर है और जो वेस्टर्न बॉर्डर है वहां दोनों साइड पे क्या ये लड़ाई मैनेज कर पाएंगे? वैसे इंडिया के साथ कोई लड़ाई नहीं है, बट देन इनके मिलिटेंट्स जो है हमेशा कुछ ना कुछ हरकतें करने की कोशिश करते रहते हैं। तो ये जो रिसोर्सेज हैं क्या inter services intelligence ISI divert कर पाएगा? तो सवाल यही है <clears throat> कि क्या पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर डिक्लेयर करने वाले हैं war against TTP and the BLA combined. और साथ ही साथ अगर हम इंडिया की लिंक की बात करें तो ऐसा भी कई बार ये पाकिस्तान ब्लेम करता है, सवाल उठाता है कि इंडिया बलूच लिबरेशन मूवमेंट को सपोर्ट करता है। इनफैक्ट जो बलूच लीडर बुगती हैं, जैसा मैंने बताया, he wanted to seek asylum in India, but Indian government ने उसको अप्रूव नहीं किया। एंड इनफैक्ट एक one of the most famous speeches है हमारे अजीत डोभाल साहब की, जिसमें उन्होंने बोला है कि अगर पाकिस्तान ने दोबारा मुंबई अटैक जैसा कुछ भी करने की कोशिश कोशिश करी तो उनको ये समझ लेना चाहिए कि balochistan वहां से अलग हो गया, या Balochistan, they have lost Balochistan and it has gained independence. तो कई बार हिडन मतलब हिंटेड आप देखेंगे जो मैसेजेस हैं उसमें पता चल जाता है, बट ऐसा कई बार मतलब बोला गया है कि जो R N R and A W है, research and analysis wing India का जो इंटेलिजेंस विंग है, वो आईएसआई ने काफ़ी बार ये क्वेश्चन उठाया है कि वो पैसा और वेपन देते हैं बलूच लिबरेशन आर्मी को टू फाइट अगेंस्ट पाकिस्तान। तो खैर ये सब चीज़ें हैं और अभी इसमें क्या होगा वो पता चलेगा, but as of now this is the situation Balochistan liberation movement के बारे में। और इसी से आप देखेंगे इस एरिया की चीज़ें न्यूज़ में आती हैं तो प्रीलिम्स में सवाल भी आता है। तो जैसे दारफूर, स्वात वैली और चेचन्या, कौन सी कंट्री का करेक्ट मैच किया गया है जगह से, उसके बारे में आप मुझे बताइएगा, प्रीलिम्स का क्वेश्चन है। और साथ ही साथ आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम पे, मेरे टेलीग्राम पे, Dipanshu Singh UPSC and Dipanshu two seven Singh. And as I mentioned, you can join the year-end sale of StudyIQ and SIP Plus. I'll see you guys in the next video. Till next time, thank you so much and Jai Hind.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।